क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे भारत देश का विकास अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में क्यों नहीं होता? पेंशन के कारण। जी हाँ, हमारे भारत देश का विकास पेंशन के कारण ही नहीं होता है, क्योंकि जिन सरकारी कर्मचारियों को घर बैठे पेंशन दिया जाता है, सरकारी कर्मचारियों को घर बैठे कुछ काम न करना और रुपया भी लेना, यह बहुत बड़ी चुनौती है, जिसके कारण हमारे सरकार की बजट में काफ़ी गिरावट भी आती है। अच्छा चलिए, यह भी मान लेते हैं कि इन्हें पेंशन देना सही है, परंतु ये कर्मचारी घर में केवल बैठे रहते हैं, कुछ और काम धंधा नहीं, क्योंकि उन्हें तो पेंशन दिया जा रहा है ना। आप जरा सोचिए कि ये मेहनत नहीं करते, अर्थात घर में सोते रहते हैं या फिर कहीं पर भी खाली बैठे रहते हैं, तो इनका फिटनेस भी अच्छा नहीं रहता, अर्थात इनका स्वास्थ्य भी मेंटेन नहीं बना रहता है। वो कहते हैं ना, जो लोग मेहनत करते हैं उनका स्वास्थ्य सदैव ठीक रहता है और वो अपना फिटनेस सदैव बनाए रखते हैं। लेकिन ये कर्मचारी घर में बैठे रहते हैं और पेंशन का लुत्फ़ उठा रहे हैं। अतः हमें भारत सरकार को यह कहना चाहिए कि इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः हज़ार का पेंशन दें और जो शेष रुपया बच रहा हो उसे रिसर्च सेंटर जैसे इसरो, स्कूलों, विद्यालयों या कॉलेजों में, सड़कों आदि में देना चाहिए। धन्यवाद मेरे भाइयों बहनों, बाय बाय।